द्वितीय विश्व युद्ध या सेकंड वर्ल्ड वार, इसमें हिटलर को खलनायक के तौर पे जाना जाता है, लेकिन इस युद्ध में एक और खलनायक था जिसका नाम है मुसोलिनी, जो इटली का तानाशाह था। तो आइए हम देखते हैं कि मुसोलिनी ने इटली पर कब्जा करके अपनी जनता के साथ क्या किया और पूरी दुनिया को उसने कैसे आतंकित किया और हिटलर की कैसे मदद की। मुसोलिनी का जन्म 29 जुलाई अट्ठारह सौ तिरासी, 1883 को उत्तरी इटली के रोमाग्ना नामक प्रांत में हुआ। मुसोलिनी ने अध्यापक का कार्य किया और क्रांतिकारी गतिविधियों के कारण उसे स्विट्जरलैंड भेज दिया गया और वहाँ से भी उसको निष्कासित कर दिया गया। जब वो वापस इटली आया तो 1912 में उसने अवंटी पत्र का संपादन किया। 1916 में उसने सैनिक के रूप में सेना में भाग लिया, लेकिन घायल होकर वापस आ गया। 23 मार्च 1919 को इटली के मिलान नगर में उसने फासिस्ट दल की स्थापना की। ये उसका सबसे खतरनाक कदम था। सन 1921 तक इस दल में यानी फासिस्ट दल में 3 लाख सदस्य हो गए। सन 1922 में फासिस्ट दल ने रोम की तरफ प्रस्थान किया। रास्ते में उन्होंने रेलवे स्टेशनों, डाक और तारघर, सरकारी कार्यालय आदि पर अधिकार कर लिया। अक्टूबर 1922 में प्रधानमंत्री फैक्टा ने इस्तीफा दे दिया और मुसोलिनी को प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। मुसोलिनी ने ओवरा नामक गुप्तचर पुलिस से सरकार विरोधियों को पकड़वाया। समाचार पत्रों पर प्रतिबंध लगा दिए गए। शिक्षण संस्थान जितने भी थे उन पर कठोर नियंत्रण स्थापित किया गया और फासिस्टवादी विचारधारा का अध्ययन या उसकी पढ़ाई अनिवार्य कर दी गई। सन 1926 में इटली के सभी विरोधी राजनीतिक दल उन सबको अवैध घोषित कर दिया गया। अब आगे मुसोलिनी ने क्या किया, उसने एबिसिनिया पर हमला किया और क्यों किया, ये सारी चीज़ें हम देखते हैं। उन्नीस सौ उनतीस तीस की जो आर्थिक मंदी थी उससे ध्यान हटाने के लिए एबिसिनिया पर हमला किया गया। अठारह सौ छियानवे के एडोवा युद्ध का बदला लेने के लिए और एबिसिनिया में बहुत सारे प्रचुर खनिज थे उन पे कब्जा करने के लिए, इन तमाम चीज़ों के लिए एबिसिनिया पर 1936 में 1936 में हमला कर दिया गया और एबिसिनिया की जो राजधानी थी आदिस अबाबा उस पर कब्जा कर लिया गया। एबिसिनिया को इटली साम्राज्य में मिला लिया गया और राष्ट्र संघ उस वक्त कुछ नहीं कर सका। ब्रिटेन और फ्रांस जैसे ताकतवर देश भी मुसोलिनी के आगे झुक गए। उन्होंने मुसोलिनी के इस कदम को उचित ठहराया। अब इस युद्ध के परिणाम क्या हुए? राष्ट्र संघ की कमजोरी उजागर हो गई। इटली और जर्मनी में इस युद्ध के कारण मित्रता हुई। ब्रिटेन और फ्रांस की प्रतिष्ठा धूमिल हो गई। रोम और बर्लिन धुरी का निर्माण हुआ। हिटलर की आक्रामकता में वृद्धि हो गई क्योंकि उसको एक मित्र मिल गया था मुसोलिनी के रूप में। मुसोलिनी की शक्ति और प्रभाव में वृद्धि हुई और इटली द्वारा राष्ट्र संघ से त्याग पत्र दे दिया गया।
मुसोलिनी को लगा कि अब राष्ट्र संघ इतना कमज़ोर है कि उसकी हम, हमको उसकी कोई ज़रूरत है ही नहीं। अब मुसोलिनी का आतंक बढ़ा और उसने स्पेन के गृह युद्ध में भी अपनी भूमिका निभाई। स्पेन में गणतंत्र था, लेकिन 1936 में 1936 में जनरल फ्रैंको ने विद्रोहियों की मदद से किसान और सुधारवादियों की गणतंत्रीय सरकार का तख्ता पलटने की कोशिश की। मुसोलिनी ने इसमें फ्रैंको की मदद की। फ्रैंको ने इस सरकार का तख्ता पलट दिया और स्पेन में भी फ्रैंको के नेतृत्व में फासिस्ट सरकार बन गई। स्पेन के गृह युद्ध के परिणाम क्या हुए? लोकतंत्र खत्म हो गया, साम्राज्यवाद का प्रसार हुआ, रोम बर्लिन धुरी का जो है निर्माण हुआ तो और ज़्यादा ताकतवर हुआ, राष्ट्र संघ की कमजोरी उजागर हो गई, इंग्लैंड और फ्रांस की प्रतिष्ठा पूर्णतया धूमिल हो गई, इटली और जर्मनी में और निकटता हुई, रोम बर्लिन टोक्यो धुरी का भी निर्माण हो गया। अब हम देखते हैं कि इटली में फांसीवाद के उदय के कारण क्या थे। 23 मार्च 1919 को मुसोलिनी ने इटली के मिलान नगर में फासिस्ट दल की स्थापना की थी। इस दल के सदस्य काली कमीज पहनते थे, हथियार रखते थे। इटली में फांसीवाद के उदय के कारण इस प्रकार थे। प्रथम विश्व युद्ध के बाद खराब आर्थिक स्थिति और अराजकता होना, पेरिस शांति संधियों से इटली वासियों का नाराज होना, समाजवादियों द्वारा मजदूरों को भड़काना, फ्यूम प्रदेश न मिलने से इटली के राष्ट्रवादियों में असंतोष, इटली की मिलीजुली सरकारों की दुर्बलता होना और इटली के विभिन्न वर्गों में असंतोष और इन सब के अलावा मुसोलिनी का व्यक्तित्व और नेतृत्व, ये तमाम चीज़ें जो थी वो इटली में फांसीवाद के उदय का कारण बनी। अब मुसोलिनी की विदेश नीति क्या थी? मुसोलिनी वर्साय संधि में संशोधन करवाकर इटली को अधिकतम लाभ और गौरव दिलवाना चाहता था। वह भूमध्य सागर में इटली का प्रभुत्व कायम करना चाहता था। उसने विदेश नीति के तहत इस प्रकार कार्य किए। 1923 की 1923 की लोसान संधि से भूमध्य सागर में उसने प्रभाव जमाया। कार्फ्यू की जो घटना थी यूनान की, उससे भी उसने लाभ लिया। कार्फ्यू की घटना क्या थी? 1923 में यूनान के एक प्रदेश कार्फ्यू में इटली के निवासियों की हत्या कर दी गई। ये सारे राष्ट्र संघ के सदस्य थे इटली के निवासी। इटली ने कार्फ्यू पर बदले के रूप में बम वर्षा की उस और उस पर कब्जा कर लिया। यूनान ने पाँच करोड़ लीरा का हर्जाना दिया और कार्फ्यू क्षेत्र को इटली ने खाली किया। तो एक तरह से इटली की खुली दादागिरी थी, उसने किसी की परवाह नहीं की और यूनान को झुकना पड़ा। रोम की संधि से युगोस्लाविया से फायदा लिया, रूस को राष्ट्र संघ में सदस्यता में मदद दी, फ्रांस से संबंध सुधारने के प्रयास किए इटली ने। अल्बानिया से 1926 में टिराना की संधि की, लेकिन उन्नीस सौ उनचालीस में अल्बानिया पर कब्जा भी कर लिया। रोम बर्लिन धुरी का निर्माण किया। स्पेन में गृह युद्ध में मदद कर समर्थक सरकार बनवाई। ब्रिटेन के साथ उन्नीस सौ सैंतीस में जेंटलमैन एग्रीमेंट यानी सज्जन समझौता किया। उन्नीस सौ उनचालीस में जर्मनी के साथ फौलादी समझौता किया। उन्नीस सौ उनचालीस से प्रारंभ हुए द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी की खुले तौर पे मदद की, खुलेआम जो है वो मुसोलिनी जर्मनी के सपोर्टर के रूप में सामने आ गया।
उन्नीस में 1943 में मुसोलिनी को सत्ता से हटाकर बंदी बना लिया गया। उसे 28 अप्रैल 1945 को उसकी प्रेमिका पेताची के साथ गोली मार दी गई। तो इस प्रकार एक दुष्ट तानाशाह का अंत हुआ। हिटलर भी मारा गया और अपनी मौत और हिटलर ने आत्महत्या कर ली और मुसोलिनी को जनता ने मार डाला। तो एक तानाशाह का अंत इस प्रकार हुआ। धन्यवाद।